अचली मैं बहुत ग्रीटफुल हूँ और बहुत अपने आपको लखी कंसिडर करती हूँ कि मुझे दुबारा से मौका मिला पहली बार जब मैं निकल गई थी तो कहीना कहीना एक वो आस होती है कि यार मैं पूरी अधूरी रहे गई मेरी जोर्नी शाकाश मैं वापस से अंद मुझे कई हफतों बाद बापस से वो मौका मिला तो मैं बहुत खुश हुई और इस बार जोर्नी मैं कम्प्लीट तो मैं बिलकुल नहीं खाऊंगी क्योंकि फिनिशिंग लाइन तक आप जब तक ना पहुँचे तब तक कम्प्लीट नहीं होता है कोई भी चीज बट I'm happy that I was a part of it और लोगों को जो लोग घर के अंदर है contestants उनको जानने का और जादा मौका मिला और लोगों के दिल तक पहुचने का जो audience है हमारे उसका भी मौका मिला मैं actually honestly कहुँ तो मैं ऐसी ही हूँ second time भी गई तो लोगों ने मुझे पूछा है वापस से कि क्या strategy बना के आई है तो मैं strategy में believe नहीं करती हूँ मुझे लगता है आए दिन हर एक दिन नया है और वो दिन में जो situations आते हैं आपकी life में उस time पे आप उस situation को deal करो और आगे बढ़ जाओ तो मुझे जो गलत लगेगा मैं वो बोलूँगी जिन्दगी में भी और game के अंदर भी मैंने बोला है और जो सही लगेगा तो मैं सही का साथ दोंगी तो इसलिए हर वक्त अगर चोटे-चोटे भी मुद्दा हो रहा है तो मैं उसमें कूदूंगी नहीं या मतलब अपना तो चिलाने नहीं लगोंगी क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये शायद दो लोग भी बात करके solve out कर सकते हैं और ये इतना भी गलत नहीं कुछ बोल रहा है और जो मुझे गलत लगेगा उसमें मैं जरूर कहूंगी मैं यही कहना चाहूंगी कि मैं मैंने शालीन को समझाने की कोशिश की जब मैं घर में गई भी थी क्योंकि शालीन बार बार पूछ रहा था बता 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 क्या दिख रहा है कैसे दिख रहा है कैसे दिख रहा है तब मैंने उसको बोला था तुझे अगर suggestions की जरूरत इतना ही है तो मैं यही बोलूँगी कि मत कर तू बेवकूफ क्या कि घर में कोई romantic angle नहीं चल रहा है कोई chemistry नहीं है तो यह fake या confused I would say romantic track चला के शायद वो आगे तक जा सकती है और जो जा भी रही है क्योंकि और बाकी कोई romantic angles नहीं है घर के अंदर शालीन के तरफ से मुझे लगता है कही ना कही he has soft corners for तू गधा है और तेरा इस्तमाल कि जा रहा है तीना तुझे कंफ्यूज कर रहा है sorry तीना तुझे कंफ्यूज कर रही है तो उस weekend के बाद से ही शालीन को कई तोड़ा confusion हो रहा है बट मैं यह भी बोलूँगी कि शालीन भी बहुत जादा confused है क्योंकि वो भी कोई 5-10 साल का बच्चा नहीं है उसने अपनी जिं say the fault is both ways यह आपने मुझे यह क्यू नहीं बोल आफ मत बोल यह तो मेरे गाने का लाइन तो आप पहले बोल लड़की ने गाली दी और फिर जब मैं बोले तुने भी सुना ना गाली दीया क्योँकि मुझे नहीं पता मैंने अन्स स्टैन के गाने यह कभी मैं अ मैं सुनी हों I am not a big fan of rap but I genuinely respect that he has done amazing number of raps in his life but I didn't know that he was saying his song line and Archana was saying his song line but if I am a song that I have sung and he may repeat his song and repeat his song and he may not be able to get out of it so I will tell you that he is my song line I didn't understand anything Shaleen's mother is very graceful, very sweet woman Tina's mother is also an amazing woman, I have a relationship with my aunt with my 10 years but when my aunt went to the house, the first hug was such a big hug and I can relate with Tina's mother because they are both close friends and when she gave me a hug to me, she felt a lot of tears but after that, when I got my auntie vibes from my auntie it was very cold so I may not feel comfortable with them because it was very cold and I was like, I want to see that if the girl has turned out to me and my auntie if I just asked her to come and ask her to come in a few weeks you have so many questions that you have so many questions then why don't you ask me here why don't you ask me here and why don't you ask me one time why don't you say there why don't you ask me here why don't you ask me here ये 10 साल का जो हमारा रिष्टा है, जो वो मुझे 10 साल से जानती है और उन्होंने घर के अंदर ये कहा भी कि मैंने गलती से टीना समझ के शुजिता को हग कर लिया तो क्या हुआ वो भी तो एक बेटी है तो अगर आप बेटी ही समझती है तो आप पूछ सकती थी कि बेटा त तुने ये क्यों बोला, बाद में निकलने के बाद आप मीडिया से सवाल कर रहे है और बोल रहे है कि हाँ मुझे शुजिता से जवाब चाहिए, डेफिनिटली आपको जवाब मिलेगा और पर मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि आप मेरे लिए अभी भी काकिमा है, मैं आप मुझे इसलिए लगता है क्योंकि हम कंटेस्टेंस है, घर के अंदर महौल, अलग-अलग समय में परिस्तितिया अलग-अलग होती है, उस टाइम पर एक दूसरे को बहुत सारी गलग चीजे शायद हम कहे जाते है, बोल जाते है, जो एकदम बॉर्डर लाइन में होता है, व पर फिर भी उनको अपने आपको दूर रखना चाहिए, क्योंकि घर के अंदर की परिस्तितिया, सिर्फ हम ही समझ सकते हैं, फिर भी अगर आपको बुरा लगा, I am very sorry about that, मुझे जाईसी बात है कि आपको बुरा लगा, तो I am very sorry for that and I would have appreciated Kakima, अगर आपने घर के अंदर मुझ के बारे मैं असा बोला और मुझे बहुत बुरा लगा, क्योंकि आप कही ना कही यह भी बोल रही थी कि तो क्या हुआ मैं Tina समझ के अक्या पर वो भी तो मेरी बेटी जैसी है, तो अगर बेटी जैसी है, तो आपको पूछना चाहिए था, बाद में मीडिया से नहीं पूछ अरफ टॉप थी कांटिस्टंट प्रियांका, शिफ, साजिद जी rozp gerçek, अर्चना और संधरिय के परसे वारे किया बने चांड भी है और ठीक है, आप доб नहीं है , बहुत नहीं नाजujeं है आपकी personality, आपकी individuality कहा है? इस आपकी पर्सनालिटी, इंडिविजुलिटी, आप कैसे चीजों को एंडल करोगे, कैसे चीजों के बारे में सोचते हो तो वो चीज बिलकुल नहीं दिख रहा है सौंधर या का आपकी पर्सनालिटी, जिस घर में रोज जगड़ा होता है, उस घर में अपना कोई आजा तो किना उस्रा बढ़ जाता है? ओ बहुत ज़ादा और माइकल को देखके मैं बहुत ज़ादा खुश हो गई थी और मुझे जिस दिन माइकल आये घर के अंदर, उस दिन मुझे लगा की सच में, एक दिन के अंदर मैंने बिक बॉस की पूरी जर्नी जी लिया उसके साथ ताना, तक्षी थी ताना, तक्षी थी झाल झाल